दोस्तों नेटवर्किंग के दुनिया में कोई भी आते है तो सोचते मैं तुरंद करोर पती बन जाओंगा तो दोस्तों ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों उसके लिए आपको डेडिकेशन, आपकी मेहनत, आपकी जुनून और लेर्णिंग बहुत इन्पोडेंसी है सबसे पहले तो आपको सीखना पड़ेगा जिस प्लेटफार्म में आपको अच्छी तरह से सीखना पड़ेगा टोटल वर्क उस प्लेटफार्म का जब उस platform को work आप सीख जाओगे तो फिर जब आप आगे move करोगे तो आपको किसी तरह की परिशानी नहीं होगी आप guarantee है उस मुकाम तक पहुँच जाओगे वो सीखते हुए और आगे बढ़ते हुए जब उस वक्त आप महनात और dedication से work करोगे तो guarantee आपको success मिलेगी आपको founder में जरूर से जरूर पहुच जोगे दोस्तो networking का job में बहुत difference है जो job करते हैं जो बंदे को salary मिलती है उनकी starting stipend 20,000 क्यों ना हो 25,000 क्यों ना हो 50,000 क्यों ना हो लाग रुपे क्यों ना हो जब वो 20 साल 25 साल नोक्री करता है नोक्री करने के बाद उसकी life नोक्री जैसी ही रहती है यानि वो lifetime नोकर बनकर ही रहता है लेकिन आप खुद की business जब आप करते हो net rating system में तो दोस्तो आप आपकी खुद की मालेक आप खुद रहते हो और जानते हो दोस्तो शुरुआती दौर में तो no doubt एक साल दो साल चीन साल चार साल में आप शुरुआती दौर में 20, 25, 30, 35, 40 ऐसे करके जरूर कमाओगे लेकिन अगर वो पूरी learning लेकर अगर उस तरह से उस platform में अगर दूम मचा दिये थो दोस्तों चार-पांच साल के अंदर में आपको फाउंडर के अंदर में चले जाओगे और स्रिप को फाउंडर नहीं यार आपके नीचे में आ जाएंगे वो में नहीं बता सकता लेकिन रोड़ी के संचाई आएगा नौबत कि उनको खाने का उसके बाद उस पैसे से बचेगा भी नहीं क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हो रिटार्मेंट लाइफ के बाद क्या क्या होता है लेकिन अगर नेट्वर्किंग सिस्टम में आ गया अगर उस सिस्टम को फॉलो करके सीख कर अगर मूफ कर दिये तो दोस्तों आपका परिवार और आप खोद कभी भूखा ने वरोगे आपके साथ उस खाते खाते ठक जाएंगे लेकिन उसकी कमी नहीं होती है और साथ में आपके टीम के जितने भी मेंबर्स हैं सब को जो इंकम देने का रस्ता आपने दिखा दिया और लाइफ टे नेटवर्किंग के सिस्टम को फॉलो करो जो बन्दा नेटवर्किंग अगर सीख गिया तो निश्ची तर कामयाब इंसाइट बनेगा दोस्तों बहुत पुरा निकाहात है कि अधीग जो जानते हैं अपने आपको ज्यादा बुद्धिमान समझते हैं वो नेटवर्किंग क नेटवर्किंग के दुनिया में जब इतने कम पढ़े लिखे इंसान जब करोर्पति बन गए हैं तो मैं तो यार बहुत इसली तरीके से बन जाओंगा तो वही उनका जो सोच होता है घमंड वाला सोच उनको फेलियर की राश्ट में देखाता है उसके बाद जाकर आप हो बंदा क्या करता है ने जोटिंग के सिस्था को गलत साविच करने की वोटिस करता है लेकिन वह यह नहीं आपता कि वह ज्यादा पढ़ा लिखा इंसान एक जो जो प्जोर बंदा है जिस इंसान को यह लगता है कि उसके सपने बैठे-बैठे पूरे हो जाएंगे वो कल भी करना चाहते हो तो उठो और आगे बढ़ो और कर डालो को जिसको करने के लिए बहुत दिनों से बहुत दिनों से सोच रहे हूं आज अभी इसी वक्त